बिस्मिल्ला रह्मान रहीं असलाम अलेकुम कल हम कोडिंग्नीटर का इंट्रोडक्शन हमने देख लियाता है और हमने अपनी तरफ से एक कंट्रोल भी बनाया था उसके अंदर तो मैंने इस प्रोजेक्ट को दुबारा से स्टार्ट किया है तो सबसे पहले हम यह काम करते हैं कि सबसे पहले तो हम अपनी base URL सैट करते हैं वह किस तरह से होगी कोई भी प्रोजेक्ट आप स्टार्ट करोगे तो उसकी जो है base URL generate होती है वह आपकी यह है मतलब यह localhost मतलब आपका domain name यहां तक जो भी है यह आपका domain name मतलब जो हमारी base URL सैट होगी वह यह होगी इसको हमने सैट कहां करना है मैं इसको यहां से copy कर लेता हूँ और इसके बाद मैंने अपना प्रोजेक्ट सब्लाइम ने open किया हुआ है यहां पर मैं application के folder में आऊँगा application के folder में आठे मेरे पास config नाम का folder है में इसको open कर लेता हूँ और यहां पर इस जगह पर आप देखो कि आपको एक config.phd के नाम से file में ज़र आदे तो हमारी जो base URL सैट होगी वह इसको open कर लेता हूँ और इसको open करने के बाद जो है मैं इस जगह पर आ जाता हूँ contact base URL है यहां पर आकर जो हमने path copy किया था वह मैं यहां पर test कर देता हूँ तो यह आपकी base URL सैट होगी अच्छा इसमें एक चीज़ का खयाल करें कि आपकी जो base URL है उसमें किसी भी किसम का space ना हो मिसाल जैसे मेरे पास यह project है उसके बाद कोई भी मेरी directory है जैसे something तो इस तरह आपकी जो URL है वहां पर space नहीं होना चाहिए तो यह issue है इसको आप कोशिश करें कि space अगर आपने देना है तो आप इस तरह से under score प्रेस करें अपने path computer ठीक है तो हमारी जो base URL थी वह यह थी तो हमारी यह base URL सेट हो गई है ठीक है और मैं दुबारा से space को refresh करता हूँ तो यह same output आ रहा है मतलब कुछ भी हमारे पास changing नहीं है ठीक है अचा इसके इलावा मैंने कल आपको कहा था कि जो हमारी by default file run होती है अगर मैं अपना folder structure open करूं box dev और उसके अंदर advanced advanced के अंदर यह हमारा project तो जो by default जो file run होती है coordinator के अंदर वो हमारी यह index file है फिर फर्दर यह आगे किसी controller की तरफ move कराती है controller जो हमारा run होता है first time मतलब जो इसमें by default हमें controller एक दिया हुआ है वो है welcome के नाम से मैं इसको open भी करके दिखा देता हूँ आपको तो यह हमारा welcome controller है जो हमने कल डिस्कस किया था और इसके इलावा मैंने आपको यह भी कहा था कि हमें अगर कोही भी function को run कराना है मतलब किसी भी path को view कराना है किसी page को view कराना है तो उसके लिए जो हमारा first function run होता है वो हमारा index function run होता है किस तरह से अगर मिसाल मैं यहां पर आकर अपने project के अंदर इस तरह से लिखने scope के मेरा जो controller था वो welcome उसके अंदर जो हमारा function था इंडेक्स तो यहां पर object not form क्यूंकि हमारे पास मैंने आपको पहले की बताया है कि जो हमारी first file run होती है वो हमारी index file run होती है जो के हमारी यहां पर मुझूद है तो हमें किसी भी controller को run करना है तो हमें इस file को लाज़मी run करना पड़ेगा किस तरह से मैं अपने project के बाल आता हूँ और controller से पहले यहां पर आकर index.php slash welcome मझलब हमारे controller का नाम और उसके अंदर index वाला फंड़ इंटर किया तो हीवे को same page मेरे पास open होता हम फर्दर आगे चलके इसको देखें किस तरह से remove करता है तो अब भी तक हमने काम किया एक हमारा जो भी controller हमें run करना जो सबसे पहले controller का नाम मादलब हमारी index इसके बार संसीं अब 6 इसके बार pulse उसके बार हमारे controller का कोई भी function जो हमें run करना है जैसे निसाल मैं यहां पर आकर इस path को यहाँ सेरे delete कर देता हूं एको एको और उसके अंदर एक मैसिज देता हूं है लो स्टूडेंट्स वेल्कम चूँ और इमाइट इने सेफ किया सेफ करने के बाद में इस जगह पर आकर अब मुझे जो फंक्शन रन करना है वो मेरा है लो का फंक्शन है तो यहां पर आकर में लिखेंगा मैंने इंटर दिया तो यह सेम रिजल्ट जो मैंने वहां पर स्टेटमेंट पास की थी वही चीज मेरे पास यहां पर आ रहा है तो एक चीज़ याद रखना के अंदर हमारे पास फाइल्स रन नहीं होती हमारे पास फंक्शन्स रन होता है तो अब हम यह काम करते हैं सबसे पहले कि हम इस फाइल के अंदर सबसे पहले तो इस इंडेक्स वाली फाइल को मतलब डिलीट करना है कि मैं अगर इस फाइल को ना भी लिखूं तो भी मेरा यह फंक्शन रन होना चाहिए मुझे आप्जेक्ट फाउंड का एरर ना आए उसके लिए मैं क्या करूंगा मैं यहां पर आकर मैं जो है सारी फाइल्स बन कर लेता हूं और जो मेरा बेस यॉर्स मतलब जहां से मेरा रूट फोल्डर है जो मेरा जैसे यह मेरा रूट फोल्डर प्रोजेक्ट है तो यहां पर आकर मैं काम करता हूं इस जगा पर आकर एक कि मैं यहां पर आकर अपने प्रोजेक्ट के बार इस जगा पर user underscore guide लिखता हूँ तो इस जगा पर मैं आ गया मतलब यह offline user guide है और इस जगा पर आकर मैं लिखता हूँ Remove Index इस जगा पर हमारे पास Url order this one कि हम जो है index फाइल को के से remove करते हैं, तो उसके लिए हमेन कुछ rules define करने पढ़े हैं कि rewrite rule engine वो हमारा ऑwn कुछ दूरर on हो जा इसके लावा rewrite condition कि हमारी जो भी फाइल request आ रही है This अनला अनला कोई भी कुछ भी कोई भी चीज आ रहा है तो इसमेंसे जो index वारी file है इसको remove करता हूँ तो मैं इस code को यहां से copy करता हूँ copy करने के बाद यहां पर आकर जो मेरी htaccess file है मैंने उसके अंदर test कर दिया उसके बाद मैंने यहां पर save कर दिया कि अब इस file को close करता हूँ मैं और इसके बाद इस जगा पर आकर मैं यहां पर आकर इसको refresh करता हूँ तो देखो मेरे पास वह चीज रन हो गए अब मुझे यहां पर index.php लिखने की ज़ुरत नहीं है मैं कोई भी controller का नाम define करूँगा उसके बाद उसका जो भी मुझे function run करना है तो वह चीज मैं इस तरह से run करूँगा इसके लाबा यहां पर जो है मेरे पास जो by default function run हो रहा है यहां पर वो index function है तो जो सबसे पहले जो हमारा function run होता है किसी भी controller का वो index function होता है तो उसके लिए हम जो कोई भी rule define नहीं करते है कि वो जो हमारा by default ही run होता है अगर हम उसकी बात करें तो कोई भी project हम जब create करते है तो वहां पर भी जो हमारे पास सबसे पहले file जो run होती है वो index.pxp file होती है तो यहां पर भी same यही काम है कि जो हमारा by default जो function run होगा वो index.pxp मतलब index function हमारा run होता है तो आगे चलता है excuse me अब यहां पर आकर जो यह controller define हुआ है तो एक चीज़ ख्याल करिए कि जो भी हम controller create करेंगे वो मतलब हम कोई सी भी class create करते हैं वो controller हो या हमारे जो है इसका model हो लग किछ भी हो तो file का नाम और आपकी class का नाम same होना चाहिए यह coordinator का rule है और इसमे जो है एक rule और भी है कि आपकी जो file का नाम है जो फिर्स लेटर है वो capital होना चाहिए मतलब कि जो आपका यह जैसे यहाँ पर यह welcome की file है तो इस जगा पर आकर यह welcome का डबीू है यह आपका letter और आपकी जो file है उसमें जो welcome लिखा हो है उसका जो 1 लेटर है वो capital होना चाहिए और आपकी file nurse होना चाहिए तो यह रूल है, इसके लावा हम एक और कंट्रोलर क्रिएट करते हैं, तो कंट्रोलर क्रिएट करने के लिए मैं अपनी अप्लिकेशन की फाइल में आता हूँ, और अप्लिकेशन की फाइल के अंदर आकर मेरे पास कंट्रोलर का पोल्डर है, और कंट्रोलर के अंदर आकर मैं यहां पर एक new controller create करता हूँ, मैंने कल भी जैसे create किया था, तो उसी पर जोए मैं एक new folder create कर लेता हूँ, मैं यहां से new click करता हूँ, इसके बाद मैंने यहां पर save किया, अब यहां पर जो आप controller का नाम दोगे, उसका जो first letter होगा, वो capital होगा, जैसे my controller.php, ठीक है, मैंने यहां की body start करता हूँ, और यहां पर आकर मैं जो एक class define कर लेता हूँ, class, और class का जो नाम होगा, वो आपकी file के नाम से match होना चाहिए, तो यहां पर my controller, my controller, extends, उसके बाद ci underscore controller, ठीक है, मतब जो आपका, जो कोई भी controller होगा, उसको आपने लाजमी extends करवाना, अपने इसले controller है, बाकी जो भी configuration है, वो इस file के अंदर आ रही है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ, तो इस जगा पर आकर देखो, यह कुछ code लिखा होगा है, जहां पर हमार पास instance वगेरा set हो हो रहे हैं, तो प्राइवेट वेरीबल construction की रेट हो रहा है, तो construction, अब्जेक्ट औ काम करते हैं, तो इस file को मैं आज एक लोज करता हूँ, अब यहां पर आकर जो है, मैं अपना खुद का function divide करता हूँ, जैसे public function, और function का नाम में से मैं कोई भी दे देता हूँ, जैसे my func, my func दिया, उसके बाद यहां पर आकर, मैं जो है, इसमें कोई भी एक message view करा लेता इको, और इसके अंदर जो है, मेरे पास h1 कर टाएका आजाएगा, और यहां पर आकर मेरे पास message आजाएगा, और message में लिखता हूँ, welcome to coordinator, और इसको मैं अब run भी कर लेता हूँ, तो run करने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं इस जगा पर आकर, मेरा controller का जो नाम है, वो है, my, या फिर आप इस तरह से भी लिख सकते हो, my controller, और उसके अंदर जो आपकी function है, वो है my function, मैंने इंटर किया, तो यह सेम जैसे जा गया मेरे पास, welcome to coordinator, इस तरह से आप अपने controller के लिएट करते हो, तो इस वीडियो के अंदर है इतना ही, बाकि इंशाल्ला हमने एक फिलास में मिलते हैं, अब तक के लिए, अल्छा क्या आप।